पार्लिमंट हाउस में आपने देखा होगा कि अजीब सी बात है BJP की जो पूरी मुवम्मंट थी राम मंदिर की अयोदिया की मुवम्मंट थी सही बात शुरुवात अडवानी जी ने की थी रत यात्रा हुई थी उसमें आपने अडवानी जी को रत पे देखा था कहा जाता है कि नरेंद्र मोदी जी ने उस यात्रा में अडवानी जी की मदद की थी इनकी शुरुवात वहां हुई राइट ठीक है रत यात्रा चली और पार्लिमंट में मैं सोच रहा था कि उन्होंने राम मंदिर का इनागुरेशन किया और राम मंदिर के इनागुरेशन में अदानी जी दिग गए अंबानी जी दिग गए मगर गरीब वियक्ति वहां कोई नहीं दिखा आपने देखा होगा टीवी पे देखा आपने अब उसका नतीजा बताता हूं पार्लिमंट में मैं यहां बैठता हूं यहां पे अयोधिया के एंपी बैठते हैं देखा आपने उनका चहरा इंडिया गटबंदन के हैं है ना मैंने उनसे पूछा कि भाईया आप मुझे एक बात समझाओ यह बीजेपी ने अपनी पूरी पॉलिटिक्स अयोधिया की पॉलिटिक्स थी चुनाओ के पहले इनोंने राम मंदिर का इनोग्रेशन किया राम भगवान को पॉलिटिसाइज करने की कोशिश की मीडिया में फैला दिया मैंने उनसे पूछा भाईया एक बात बताओ यह हुआ क्या कि उन्होंने राम मंदिर का इनोग्रेशन किया और इंडिया गटबंदन अयोधिया में चुनाओ जीत किया यह हुआ क्या और मुझे जवाब उन्होंने दिया मैं यह जवाब आपको देना चाहता हूँ उन्हेंने का राहुल जी मुझे पता लग गया था तक्रीबन छे महीने पहले मुझे पता लग गया था कि मैं अयोधिया से लड़ूँगा और जिस दिन मुझे पता लगा उस दिन मुझे यह भी मालूम था कि मैं सिर्फ लड़ूँगा नहीं इंडिया गटबंदन अयोधिया से जीतने जा रहा है मैंने कहा कि आपको कैसे मालू पूरी देश में मीडिया में सब जगे राम मंदिर का इन्योगरेशन हुआ तो आपको कैसे मालू उन्होंने कहा कि राहूल जी जब मैं अयोधिया में लोगों से बात करता था तो मुझे अयोधिया के लोग सिर्फ दो तीन चीज़े कहते थे पहली बात कहते थे कि अयोधिया में मंदिर बनाने के लिए क्लीन अप करने के लिए बहुत सारे लोगों से जमीन ली गई बहुत सारे लोगों की दुकाने घर तोड़े गए और आज तक जिन लोगों के घर छीने गए, तोड़े गए, दुकाने तोड़ी गई, आज तक उनको नरेंद्र मोधी जी ने कॉंपेंसेशन नहीं दिया पहली बार, जहां भी वो जाता था, लोग उनसे कहते थे, हमारी जमीन छीनी गई, सरकार ने हमें मुआविजा नहीं दिया दूसरी बात, अयोदिया का इंटरनाशनल एरपोर्ट बना, बड़ा एरपोर्ट, जमीन किसकी गई? अयोदिया के किसानों की जमीन गई, आज तक उनको सही मुआवजा नहीं मिला और तीसरी बात इन्हों ने बताई मुझे, तीसरी बात राहूल जी, अयोदिया की जनता को बहुत गुसा आया, जब उन्होंने देखा कि राम मंदिर के इनॉगुरेशन में, अयोदिया का एक भी व्यक्ति नहीं था ये कारण थे, मगर मैं आपको ये काहनी क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि जो मुव्मंट अडवानी जी ने चालू की थी, उस मुव्मंट को, जो जिसका सेंटर अयोदिया था, उस मुव्मंट को इंडिया गडबंदन ने अयोदिया में हरा दिया है बहुत बड़ी बात कह रहा हूं मतलब इनका पूरा जो सेंटर था वहाँ पे हमने आप जैसे कार्यकरताओने कॉंग्रेस पार्टी के कार्यकरताओने और आप जाके पूछिए वहाँ पे समाजवादी पार्टी के किसी भी नहता से पूछ लीजिए और वह आपको बताएगा कि कॉंग्रेस पार्टी का कार्यकरता बबर शेर जैसे हमारे साथ खड़ा हो गया था एक इंच पीछे नहीं हटा तो अयोधिया में कॉंग्रेस पार्टी ने इंडिया गटबंदन ने इनको हराया है तो अगला स्टेप क्या है अब इन्होंने क्या किया अच्छा अंदर की बात बताता हूँ अब यहां आया हूँ परिवार से बात वरी तो अंदर की इंसाइट ट्रैक बता देता हूँ इंसाइट ट्रैक है उसी MP ने बताया राहुल जी यहां पर तीन बार सर्वे हुआ था नरेंद्र मोदी जी वारा नसी से नहीं लड़ना चाते थे नरेंद्र मोदी जी अयोदिया से लड़ना चाते थे उनके सर्वेयर आए तीन बार आए नरेंद्र मोदी जी आए और सर्वेयर ने उनको कह दिया नरेंद्र मोधी जी अगर आप अयोधिया से लड़ेंगे आप अयोधिया में हारेंगे आप अयोधिया में मत लड़िये क्योंकि अगर आप लड़ गए आपका राजनेतिक करियर अयोधिया में खतम हो जाएगा इसलिए आयोदिया से नहीं लड़े वारा नसीर से लड़े और वारा नसी में हमने एक दो छोटी गलती कर दी नहीं तो वहां उनको निपट लेते हैं मतलब आप देखिए आयोदिया में उनी के लोगों ने उनसे कहा कि हारोगे और काशी में कितने से जीते एक लाक वोट से जीते मतलब जान बचा के निकले हैं सचाई है जैसे मैंने पार्लिमंट हाउस में कहा हमारा काम यह जो लगा रखा है मैंने आज यह यह जो चिन लगा रखता है इसको क्या कहते है अबे मुद्रा कहते है यह आपका चिन है इसको भूलो मत आप आप आज वापिस जाओगे अलग-अलग धर्म के लोग हो आप हर धर्म में यह चिन आपको दिखाई देगा गुरु नानक जी की फोटो देखिए महवीर की देखिए बुद्धा की देखिए इसलाम में भी जैसे मैंने पार्लिमेंट में कहा दुआ मांगी जाती है दोनों हाथ से ऐसे मांगी जाती है आप आप शिवजी की फोटो देखिए उसमें आपको यह दिखाई देगा और इसका मतलब है डरो मत डराओ मत और मैं आपसे यहां कहने आया हूँ इन्होंने आपके ओफिस पे आपके कार्यकरताओं पर आकरमन किया है अब आपको डरना नहीं है डराना नहीं है इन्होंने हमारे ओफिस पे धमका कर ओफिस को तोड़ कर हमें चैलेंज दिया है चैलेंज क्या है गुजरात के चुनाव में मैं आपको बता रहा हूँ हम सब मिलकर इनको गुजरात में हराने जा रहे हैं जो हमने कहा और लिखके ले लो लिखके ले लो कॉंग्रेस पार्टी कि जो आत्मा है वो गुजरात के चुनाव में लड़ेगी और नरेंद्र मोधी और बीजेपी को गुजरात में जैसे हमने अयोधिया में हराया है वैसे ही हम गुजरात में इनको हराने जा रहे हैं कौन हराएगा हमारे लीडर हराएंगे हमारे बबर्शे टाइगर हराएंगे आपको आप देख रहे हो मैं बता रहा हूँ आपको देखो 50% आप में से लोग 50% आप क्या सोच सकते थे मैं आपको पूछता हूँ आप क्या सोच सकते थे चुनाव से पहले आप सोच सकते थे कि अयोधिया में बीजेपी हारेगी आप सोच सकते थे कि नरेंद्र मोधी जान बचा के निकलेगा मतलब मार्जिन ऐसे तुक कैसे निकलेगा सोच सकते थे मैं आपको बता रहा हूँ जैसे यह योधिया में हारे वैसे यहाँ पर हारने जा रहे है आपको सिर्फ एक काम करना है एक काम करना है आपको आपको सिर्फ गुजरात की जनता को सिर्फ एक बात बुलनी है आपको डरना नहीं है बिना डरे अगर आप बीजेपी से लड़ गए चाहे आप किसान हो मजदूर हो छोटे वियापारी हो अगर गुजरात की जनता बिना डरे लड़ गई बीजेपी सामने नहीं खड़ी हो पाईगे दूसरा उधारन देता हूँ आप कॉंग्रेस पार्टी को जानते हो जानते हो हमारी पार्टी में कोई डरता है कैसे मालूम कैसे मालूम हमारी पार्टी में दिल से बात कर देते हैं बड़ा सा बड़ा हो राहूल गांदी हो हमारे पार्टी के लोग कहते हैं मुझसे कहते हैं मेरे कमरे में आके कहते हैं राहूल जी ये जो आपने किया हमें अच्छा नहीं लगा कहते हैं मैं बता रहा हूँ आपको और मैं कहता हूँ आपने सही बोला इस बार मैंने ऐसे नहीं करना था जो आप बोल रहे हो वैसे करना था हम ड़ते नहीं हैं ना हमारे कार्य करता हमें बोलने से ड़ते हैं ना हम अपनी कार्य करता की बात सुनने से ड़ते हैं ना हमारा कार्य करता हमसे ड़ता है अब देखिए मैं आपको reality बता रहा हूं BJP में नरेंद्र मोधी बैठे है उनकी पूरी टीम बैठी है उनके सामने मैं आपको internal बात बता रहा हूं उन में से कोई नरेंद्र मोधी को नहीं चाहता मगर कोई नहीं चाहता मतलब पूरी leadership team देख लो आगे बैठी है मैं बता रहा हूं आपको अंदर की बाद बता रहा हूं inside track दे रहा हूं कोई नहीं चाहता मगर दम नहीं है डरते हैं अगर नरेंद्र मोधी जैसा leader congress party में होता पूरी congress party खड़े हो जाती कहते हैं नहीं हम डरते नहीं है हटो यहां से मगर उनकी party में धम ही नहीं है उनके कार्यकरताओं में डम नहीं है आप देखो न एक आदमी घड़ा है वहां पर सब की हवा निकल गई मतलब कार्यकरताओं की हवा निकल गई RSS की हवा निकल गई सारे leaders की हवा निकल गई सच बोल रहा हूं न और हमारे मतलब छोटा सा छोटा कार्यकरता होता है tiger होता है आता है Congress President के सामने आता है राहूल गांदी के सामने आता है कहता भया मेरे दिल में यह बात है आपको ना लगे मैं तो बोल रहा हूं तो यह Congress Party अंग्रेज़ों के साथ यह खड़े हो गए थे सारे के सारे RSS वाले हम लड़े थे हम लड़े थे हम लड़े थे हमने कहा देश से हमने कहा था डरों मत दराओं मत हमने कहा था बीजेप के लोगे हाथ जोड़के कहा था भाईया डर गए हम जो करना है कर लो तो आप अपनी हिस्ट्री समझो जो डर की भावना होती है न वो आप में नहीं है उनमें है और इसी के कारण मैं आपको बता रहा हूं Congress Party गुजरात में जीतेगी और गुजरात से ही नहीं Congress Party बनेगी क्योंकि Congress Party मैं गहरी बात बोल रहा हूं मैं ऐसी आलतू-फालतू बात नहीं करता हूं देखिए Congress Party बनी कहा थी मतलब हमारे जो सबसे बड़े नेता थे जिन्होंने रास्ता दिखाया था आप क्या सोचते हो जब यहां अंग्रेज राज करते थे क्या डर नहीं था गुजरात के वियक्ति ने कहा था महात्मा गांधी ने देश को कहा कि देखो डरो मत डराओ मत और आग गुजरात से शुरू हुई थी और आज अगर कॉंग्रेस पार्टी है तो वो पार्टी वो भावना वो सोच गुजरात से शुरू हुई थी इसलिए जब इन्होंने हमारा ओफिस तोड़ा मैंने सोचा भईया मौका मिल गया अब हम इनको सबब सिखाएंगे जैसे इन्होंने हमारा ओफिस तोड़ा वैसे ही हम उनकी सरकार को तोड़ने जा रहे हैं अच्छा अब मैंने गरोमत की बात करी मगर एक शिकायत भी है एक शिकायत भी है यह भी नहीं है कि कॉंग्रेस पार्टी गुजरात में कमिया नहीं है यह कहना पड़ेगा कहना पड़ेगा कमी क्या है एक कार्यकर्टा ने मुझे बहुत अच्छी तरह बताया कॉंग्रेस पार्टी के कार्यकर्टा ने राहूल जी कहता है मुझे राहूल जी यह कॉंग्रेस पार्टी में एक मुश्किल है दो तरीके के घोड़े होते हैं एक रेस का घोड़ा होता है दूसरा शादी का गोड़ा होता है ये आप कभी कभी कॉंग्रेस पार्टी क्या करती है रेस के गोड़े को शादी में भेज देती है और शादी के गोड़े को रेस में लगा देती है तो उसने कहा ये आप बंद करा दीजिये रेस के गोड़े को आप रेस दोड़ाईए और शादी के गोड़े को आप शादी में भेजिए तो ये हमें गुजुरात में करना है जो रेस का गोड़ा है जो त्यार है दोड़ने के लिए त्यार है उसको रेस में लगाना चाहिए और जो हमारे शादी के घोड़े हैं जो हैं उन्डको हमें शादी में बाराद में नचा देना चाहिए तो अब मेरा कहना हैं कि ये काम सीरिसली करना है हम हम पिछले चुनाओं में आप भी जानते हो मैं भी जानते हूं कि हम बीजेपी से पिछले चुनाओं में नहीं लड़े थे ठीक से नहीं लड़े थे उससे पहले चुनाओं में 2017 में हम तीन महीने कहलो चार महीने कहलो चार महीने तीन महीने हम लड़े और नतीजा आपने गुजरात के सीनियर नेताओं ने मुझे बस में कहा मैं बता रहा हूं आपको इंसाइड ट्रैक मुझे बस में कहा कि राहुल जी गुजरात में हमें 40 सीटे मिलेंगी मैंने उनसे कहा 40 नहीं हम चुनाव जीतने जा रहे हैं और 16 सीट से हम चुनाव हा रहे हैं अब 3 साल है 3 महीने में हम फिनिश लाइन तक पहुँच गए थे 3 साल में हम फिनिश लाइन को मतलब उदर पीछे छोड़ के निकल जाएंगे हम मैं आपको यहां कह रहा हूँ कि आप लोग गुजरात में कितने साल बाद 30 साल हो गए 30 साल हो गए मैं आपको बता रहा हूँ मानो ना मानो आप में से 50 परसेंट अभी मान रहे हैं और 50 परसेंट कह रहे नहीं या नहीं होगा जो 50% मान रहे हैं मैं आपसे बात कर रहा हूँ जो 50% मान रहे हैं मैं आपसे बात कर रहा हूँ आप लड़ जाओ और ये बागी 50% बैठे हैं उनकी माइंड बदल दो नहीं अपार हो जाएगी सरकार बन जाएगी और मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि AICC की team राहूल गांदी मेरी बेहन सारे सारे senior leader आपके साथ यहां कड़े होंगे आपके साथ मिलकर इनकी सरकार को तोड़ेंगे आपने बहुत सहा ए बहुत लाठिया कही है बहुत अपमान हुआ है आपका गालिये कही है आपने अब बहुत हो गया अब इनको हमें सबक सिकाना है और हम इनको हराने जा रहे हैं और और नफरत से नई महबत से महबत से आप देखना महबत से हम इनको हराएंगे कैसे क्योंकि नरेंद्र मोधी जी का जो विजन था वो घुभारा जो था वो फट गया है पटाक से वो फट गया है आप सोचिए पार्लेमंट बहुश में नरेंद्र मोधी वहां बैटे में यहां और मैंने प्रधान मंतिर जी उनके सामने कहा कि नरेंद्र मोधी जी आप एक वक्ति भी नहीं कह सकता हूँ पता नहीं आप क्या है क्योंकि आपने ही कहा आप ने ही कह कि मैं not biological हूं मैं biological नहीं हूं और मेरा मेरा सीधा direct connection है इशवर से अरे भाया आपका direct connection है इशवर से तो अयोद्या कैसे हार गए कैसे हार गए तो हमारे प्रधान मंत्री सोचते हैं कि बाकी सब लोग बायोलोजिकल गुजरात की जनता बायोलोजिकल गांदी जी बायोलोजिकल हिंदुस्तान के किसान मजदूर सब लोग बायोलोजिकल और नरेंद्र मोदी नौन बायोलोजिकल स्पीकर जी ने स्पीकर सर ने मुझे कहा ऐसे मत बोलिये मैंने का मैं थोड़ी बोल रहा हूँ ये तो प्रधान मंत्री बोल रहे थे मैं तो उनकी बात कर रहा हूँ स्पीकर बिल्कुल चुप हो गए, बात तो सही है, बात तो सही है, ये राउल गानदी के शब्द थोड़ी है, ये तो इंदुस्तान के प्रधान मंत्री के शब्द है, नॉन बायोलोजिकल, अब सोचिए वो व्यक्ति, जो अपने आपको नॉन बायोलोजिकल समझता है, और देश की जनता को बायोलोजिकल समझता है, कि मतलब मैं यहां और बाकी जनता वहां, वो गुजरात को विजन कैसे दे सकता है, जो किसानों का दर्द नहीं समझ सकता, मज़ूरों का दर्द नहीं समझ सकता, डामन इंडेस्ट्री में जो काम करते हूं, उनका दर्द नहीं सम नहीं दिखा सकता, तो अब आपका काम है, गुजरात को विजन देना, गुजरात के युवाओं को, किसानों को, मजदूरों को, माताओं, बेहनों को विजन देना, कि भाईया हम आपके लिए ये करने जा रहे हैं, आपने हमारा मैनिफेस्टो देखा, हिला के रख दिया था पीजेपी को, आपने देखा, वैसा मैनिफेस्टो बनाना है गुजरात के लिए, गुजरात की जनता से मिलकर, एक लाक लोगों ने हमारा मैनिफेस्टो बनाया था, वैसे ही हम गुजरात में लाकों लोगों से पूछ कर अपना मैनिफेस्टो बनाएंगे, गुजरात को व ओट परे कर देंगे आप सब का दिल से धन्यवाद आकरी बात मैं कहना चाहता हूँ यहाँ जगनात यात्रा हुरी है आप सब को और यो यात्रा में भाग लेंगे आप सब को शुब कामनाई देना चाहता हूँ और दिल से दिल से प्यार देना चाहता हूँ आप सब का दिल से धन्यवाद नमस्कार जेहन अब है मुद्रा दरो मत दराओ मत